लो अब्रिवन दिस प्रज्जुल वर्माव फ्रॉम आवे सिटी आस्पिरेंट तो एक बच्चे ने मेरे से पूछा है कि सर यह बताईए 70% मार्क्स जो अच्छे मार्क्स कंसीडर कियाते हैं बीटेंग मरीन इंजिनरी में वह हम कैसे लेके आए तो भाईद को 70% मांग अच्छे मांग कंसीडर नहीं हुत सको गयाता है Stage मांि किani anch के थी बां डटिर राघ खलन करें तो 170 इसकी रेंक होगी उसके 70% मांग कर्या स्वारा हैं ठीक है 70% marks लाने का मतलब है आप हर semester में पास हो रहे हैं आप सिंजिय स्टुडेंट है क्लास में आप अपना जब भी आप से assignment मांगा जाता है आप time से लाके देते हैं आपकी ED time से submit होती है आपकी project file time से submit होती है आप workshop में ध्यान देते हैं आप किसी भी exam से पहले इतना प्रिपेर हो के जाते हैं कि आप पास हो जाएं ठीक है अगर 70 marks का exam है तो आप प्रिपेर करते हैं 50 marks के लिए और आपके marks आते हैं 42-43 आपको internal marks मिलते हैं 27-28 marks आपको internal मिल रहे हैं 25-26 marks मिल रहे हैं यह आपके सब्जेक्टिव पेपर और आपकी बात करें प्रैक्टिकल में तो आप स्कोर कर रहे हैं 85 से 90 के बीच में जो की हर बंदे को मिल जाते हैं अगर प्रैक्टिकल ठीक ठाक आपका जा रहा है और faculty का मन नहीं है कि आप तो नंबरी कार्ड दूँगा मैं चाहें जो हो जाए ठीक है तो ठीक ठीक से पढ़ते रहेगा अपना college में fail मत हुएगा और सब्जेक्टिव एक्जाम में पास होते रहेगा और प्रैक्टिकल वेबर में अच्छे से परफॉर्म करती रहेगा तो आपकी 70 परसेंट मार्क्स अपने आप बन जाएंगे ठीक है मैं तो कहूंगा जो approach रखनी चाहिए वो 75 परसेंट दे 78 परसेंट के बीच में रखनी च सब्सक्राइब तो ऐसा मत करिएगा 70 परसेंट मार्क्स अगर आप बैठने को मौका मिल जाए कंपनीज में अगर आप ऑल क्लियर हैं आपके 70 परसेंट माक्स हैं तो यह मान के चलिए आपके बैच में 270 लोग है ना तो उसमें से 170 फेल होंगे हर समस्टर फेल होते हैं लोग इत्ते लग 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 तो फेड 200 भी फेल हो सकते हैं ठीक रिवाल कर रिजल्ट आने के बाद 50-60 लोग और पास जाएंगे ठीक काफी टफ है आइम यू कुलकाता में स्पेसिफिकली लाइफ मार्क्स को लेके काफी टफ है ठीक ह तो मेरे साब से इस तरीके से करेंगे तो आपके 70 परसंट मार्क्स आ जाएंगे तो थैंक यू वरी मच फॉर वाचिंग आम इसेटी आस्परेंट साइनिंग आफ